हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का welcome है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में एग्जाम 2022 और 23 के पॉइंट ऑफ व्यू से शिक्षण अभिवृत्ति वाले यूनिट से, जिसको इंग्लिश में teaching aptitude भी कहा जाता है, तो इसके अंतर्गत एक महत्वपूर्ण टॉपिक को आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। और इस टॉपिक का नाम है मूल्यांकन, जिसको इंग्लिश में evaluation बोलते हैं। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में हम इस टॉपिक के अंतर्गत मूल्यांकन के अर्थ को जानने का प्रयास करेंगे, इसके साथ ही साथ इसकी विशेषता क्या होती है वो भी जानेंगे और यहाँ पर इसके लाभ क्या है शिक्षा में वो भी जानने का प्रयास करेंगे। तो बस आपको करना क्या है कि वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना है और एंड तक पहुंचते पहुंचते जो कुछ भी मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं वो बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। और नहीं भी क्लियर होगा तो मैं जैसा कि आपको बताता हूं कि कमेंट बॉक्स में आप अपनी क्वेरी, डाउट या क्वेश्चन जो है मेंशन कर सकते हैं, वहां पर भी मैं आंसर देके आपके डाउट को क्लियर करने का प्रयास करूंगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज के इस महत्वपूर्ण टॉपिक को जो है कवर करने का प्रयास करते हैं। इस स्लाइड में सबसे पहले हम मूल्यांकन के अर्थ को जानने का प्रयास करेंगे कि मूल्यांकन का अर्थ क्या होता है। तो सबसे पहले मैंने हेडिंग यहाँ पर लिख रखा है मूल्यांकन का अर्थ। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि मूल्यांकन का शाब्दिक अर्थ होता है निर्णय प्रदान करना। तो आप सभी को पता होगा कि जब आप एकेडमिक कर रहे होंगे, उसके बाद से आपने ग्रेजुएशन किया होगा, पोस्ट ग्रेजुएशन किया होगा, तो एकेडमिक के दौरान भी हाई स्कूल या ट्वेल्थ में आप रहे होंगे तो उस समय भी एग्जाम आप सभी के बोर्ड के एग्जाम हुए होंगे। और उसके बाद से जो है आपका एग्ज़ाम होने के बाद आपको रिजल्ट मिलता है और उसमें आपको पता चलता है कि किन किन सब्जेक्टों में आपका कितना अंक मिला हुआ है, तो वो आपके परफॉर्मेंस के बेस पे आपको अंक वहाँ पर मिलते हैं। तो ये मूल्यांकन करने का सबसे मेन पर्पज यहाँ पर यह है कि जो कुछ भी पूरे साल के दौरान टीचर्स के द्वारा पढ़ाया जाता है उसको विद्यार्थी कितना आत्मसत्ता कर पाता है या कितना जो है सीख पाता है, उसको पता लगाने का एक तरीका है। आज के समय में इसका एक अलग स्टैंडर्ड हो चुका है, वो अलग मायने कि एक रिजल्ट के बेस पे जो है जजमेंट जो है ले लिया जाता है किसी विद्यार्थी के बारे में, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो अपने जीवन में उनका रिजल्ट एवरेज रहा, लेकिन आज वो जो टॉपर विद्यार्थी हैं उनसे ज़्यादा सक्सेसफुल हैं। तो ये आपका जो रिपोर्ट कार्ड होता है या रिजल्ट होता है वो किसी भी सक्सेस इंसान को डिफाइन नहीं कर सकता है। ठीक है, I hope कि मूल्यांकन आपको समझ में आ गया होगा कि मूल्यांकन का जो शाब्दिक अर्थ होता है निर्णय प्रदान करना होता है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि मूल्यांकन एक क्रमिक प्रक्रिया यानी सिस्टमेटिक तरीके से होती है। ऐसा तो होता नहीं कि रैंडमली आपका मूल्यांकन हो जाता है, एग्जाम लेना होता है उसके लिए प्रिपेयर हुआ जाता है कि सिक्स मंथ में एग्जाम होता है, फिर एनुअल एग्जाम होता है तो उसके लिए प्रिपरेशन होती है, पेपर तैयार करना होता है, पेपर के बाद एग्जाम होता है, एग्जाम के बाद कॉपी चेक होती है, उसके बाद से जो है आपका मूल्यांकन हो पाता है। तो ये क्रमिक प्रक्रिया है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद से मैंने यहाँ पर बताया कि जो संपूर्ण शिक्षा प्रणाली का एक महत्वपूर्ण अंग है, तो शिक्षा जो प्रणाली हमारी है उसका ये बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है और इसके बिना कह लीजिए कि आपको एक तरह से फीडबैक नहीं पता चल पाएगा कि बच्चे की ग्रोथ कैसी चल रही है, जो हम शिक्षण विधि इस्तेमाल कर रहे हैं वो बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है या नहीं है। तो जब तक मूल्यांकन नहीं होगा ये सब नहीं पता चल पाएगा, इसीलिए शिक्षण प्रणाली का महत्वपूर्ण अंग माना जाता है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद से मैंने यहाँ पर बताया कि यह शिक्षा के उद्देश्यों से घनिष्ठ रूप से संबंधित है। अब कोई भी आपने यहाँ पर उद्देश्य आपका होगा शिक्षा से रिलेटेड, कोई आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है, लेकिन अब आपने पूरा सिलेबस पूरे साल भर में पढ़ा दिया किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, लेकिन अब आपको पता करना है कि हमने जो पढ़ाया बच्चों ने कितना सीखा उसके बारे में, तो उसके लिए आपको मूल्यांकन करना पड़ेगा, तभी आपको पता चल पाएगा कि आपने कितना पढ़ाया अच्छे तरीके से और बच्चों ने कितना अच्छे तरीके से सीखा। I hope कि ये भी आपको क्लियर हो रहा होगा। इसके बाद से यहाँ पर मैंने बताया कि मूल्यांकन एक सतत प्रक्रिया है जो शैक्षिक उद्देश्यों की सीमा निर्धारित करता है और छात्रों की प्रगति के स्तर को जानने के लिए शिक्षक की सहायता करता है। सतत का मतलब निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ऐसा नहीं कि एक बार मूल्यांकन। आप अपने जीवन में अगर देखेंगे, जैसे एकेडमिक आपने किया वहाँ पर मूल्यांकन आपका हुआ, ग्रेजुएशन में हुआ, पोस्ट ग्रेजुएशन में हुआ, सामाजिक जीवन में भी आपका मूल्यांकन होता रहता है। जैसे कि आपका परफॉर्मेंस बेहतर होगा तो समाज के लोग आपको कैसे कहते हैं बहुत ही अच्छा आपने किया। अगर आप जो है नहीं कुछ बेहतर कर पा रहे हैं तो समाज के लोग आपको जो है कहेंगे कि नहीं तुम बहुत अच्छा नहीं कर पा रहे हो। तो इस तरीके से जो है आपका मूल्यांकन होता रहता है, सतत प्रक्रिया है, यानी कि आप पढ़ाई के दौरान भी चलता है और आप जब जॉब कर रहे हैं उस दौरान भी, और समाज में जब आप रहते हैं तब भी आपका मूल्यांकन होता रहता है। तो I hope कि ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। और इसमें आगे मैंने यही बताया था कि जो शैक्षिक उद्देश्यों की सीमा निर्धारित करता है और छात्रों की प्रगति के स्तर को जानने के लिए शिक्षक की सहायता करता है। अब छात्रों की प्रगति किस प्रकार से चल रही है ये तो आप जब एग्जाम उनका लेंगे और मूल्यांकन करेंगे तभी आपको पता चल पाएगा। तो I hope कि ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। और इसके बाद से यहाँ पर मैंने बताया कि इसके अलावा मूल्यांकन को व्यापक सामाजिक एवं निर्णय, निर्णयात्मक प्रक्रिया भी कहा जाता है। तो यहाँ पर जो मूल्यांकन है आपका वो व्यापक है, यानी कि ब्रॉड कह लीजिए है, फैला हुआ है, और इसके साथ साथ सामाजिक एवं निर्णयात्मक प्रक्रिया भी इसको कहा जाता है। निर्णयात्मक यानी निर्णय लेने में ये आपको मदद करती है, यानी कि कोई बच्चे की ग्रोथ अच्छी नहीं चल रही है, पढ़ने में वो वीक है, अगर आप पढ़ाए जा रहे हैं उसको लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो जब आपका मूल्यांकन करते हैं तो आपको पता चलता है कि वो सीख कैसे पा रहा है, उसको कौन से मेथड से मैं पढ़ा रहा हूँ जिसके मेथड से वो समझ नहीं पा रहा है, क्या उसमें कुछ किया जा सकता है। तो ये आपको निर्णय लेने में भी मदद करती है मूल्यांकन। I hope कि मूल्यांकन का अर्थ आपको अच्छे तरीके से पता चल गया होगा। मूल्यांकन का मतलब मूल्य का अंकन, यानी कि जो भी आप पढ़ा रहे हैं उसको आपको पता लगाना होगा कि वो कितना सीखा विद्यार्थी, तो आपको मूल्यांकन करना होगा, तभी आपको पता चल पाएगा। और जब पता चलेगा तो आप विद्यार्थी को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे और बेहतर तरीके से पढ़ा पाएंगे। I hope कि सब कुछ आपको क्लियर हो गया। थोड़ा समय मैंने ज़्यादा लिया लेकिन आपको अच्छे तरीके से क्लियर करने का प्रयास किया। आइए अगली स्लाइड में जो इंपॉर्टेंट जो और तथ्य हैं, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था विशेषता और लाभ के बारे में आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं मूल्यांकन के अंतर्गत। तो आइए आगे देखते हैं। इसमें इस स्लाइड में कुछ इंपॉर्टेंट परिभाषाएं हैं, उसे देख लेते हैं क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए इसमें सबसे पहले परिभाषा जो मैंने यहाँ पर मेंशन कर रखी है, शिक्षा आयोग यानी कि कोठारी आयोग के अनुसार ये परिभाषा मूल्यांकन के संदर्भ में दी गई है। देखिए इसमें बताया गया कि मूल्यांकन एक अनावरत प्रक्रिया है, यह पूर्ण शिक्षा प्रणाली का एक अभिन्न अंग है और यह शिक्षा उद्देश्यों से घनिष्ठ रूप से संबंधित है। यह छात्रों के अध्ययन आदतों तथा शिक्षक की शिक्षण विधियों पर अधिक प्रभाव डालता है। इस प्रकार न केवल शैक्षिक उपलब्धियों के मापन में सहायता करता है अपितु उसमें आवश्यक सुधार भी करता है। तो I hope कि जो कुछ भी मैंने ऊपर आपको बताया उसी से ये मिलता जुलता है, लेकिन definition है तो आपको पता रहना चाहिए कि definition किसका है। तो सबसे पहले इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपको और अच्छे तरीके से ये definition या परिभाषा क्लियर हो जाए। तो मूल्यांकन एक अनावरत प्रक्रिया है, जैसे कि ऊपर मैंने बताया सतत प्रक्रिया यानी निरंतर चलने वाली ये प्रक्रिया है, आपके जीवन भर में कहीं ना कहीं आपका मूल्यांकन होता रहता है, इसलिए इसको अनावरत या सतत प्रक्रिया कहा जाता है। यह पूर्ण शिक्षा प्रणाली का एक अभिन्न अंग है। इसके बारे में भी मैंने ऊपर बताया कि इसके बिना जो है आपका एक तरीके से कह लीजिए कि जो कुछ भी आप कर रहे हैं शिक्षा में, चाहे बच्चों को आप पढ़ा रहे हैं, विद्यार्थियों को पढ़ा रहे हैं, तो उसका आप पता नहीं कर पाएंगे कि क्या कुछ उन्होंने सीखा है, किस प्रकार से आगे उन पर काम करना। तो इसलिए इसको अभिन्न अंग शिक्षा प्रणाली का माना गया है और यह शिक्षा उद्देश्यों से घनिष्ठ रूप से संबंधित है। जो शिक्षा के उद्देश्य आपने डिसाइड किए होंगे पूरे साल भर के अंतर्गत ये सारा सिलेबस कवर करना है, बच्चों का जो भी उद्देश्य आपने डिसाइड किए होंगे तो उसको आप पूरा तभी कर पाएंगे जब आप मूल्यांकन करेंगे विद्यार्थियों का। तो इसलिए घनिष्ठ रूप से आपका शिक्षा से संबंधित है। यह छात्रों के अध्ययन आदतों तथा शिक्षक की शिक्षण विधियों पर अधिक प्रभाव डालता है, क्योंकि जब आप मूल्यांकन करते हैं तो छात्रों की हर आदत के बारे में आप पता लगा पाते हैं कि वो सीखता क्यों नहीं है, वो सीख कुछ नहीं पा रहा है। इसके साथ साथ जो शिक्षण विधियों का आप इस्तेमाल कर रहे हैं, टीचर्स जो होते हैं उनको भी इससे फ़ायदा मिलता है कि जो भी वो टीचिंग मेथड इस्तेमाल कर रहे हैं उससे क्लास इफेक्टिव है या नहीं, बच्चों को समझ में आ रहा है या नहीं, तो मूल्यांकन के बाद वो अपने शिक्षण विधियों में बदलाव भी कर सकता है। इसके बाद से इसमें बताया कि इस प्रकार यह न केवल शैक्षिक उपलब्धि के मापन में सहायता करता है अपितु उसमें आवश्यक सुधार भी करता है। यानी जो भी आपके शैक्षिक उपलब्धि है, जो भी आप पढ़ा रहे हैं, बच्चे बेहतर अंक ला पा रहे हैं या परफॉर्म कर रहे हैं तो अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पर कुछ अगर नहीं बेहतर हो पा रहा है तो उसमें सुधार करने के लिए भी मूल्यांकन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो I hope कि शिक्षा आयोग या कोठारी आयोग के अनुसार आपको ये definition क्लियर हो गया। उसके बाद से एक और definition यहाँ पर है आपका राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के अनुसार। तो इसमें बताया गया कि मूल्यांकन एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा यह ज्ञात किया जाता है कि उद्देश्य किस सीमा तक प्राप्त हुए और कक्षा में दिए ये अधिगम अनुभव कहाँ तक प्रभाव उत्पादक रहे।
और कहाँ तक शिक्षा के उद्देश्य पूर्ण किए गए। तो बेसिकली टोटली इसमें परिभाषा में अगर बात की जाए क्या बताया गया है कि मूल्यांकन एक प्रक्रिया है, एक पूरी तरीके से सिस्टमेटिक प्रक्रिया होती है, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया, जिसके द्वारा यह ज्ञात किया जाता है, यह पता लगाया जाता है कि उद्देश्य किस सीमा तक प्राप्त हुए, यानी कि जो भी आपने उद्देश्य डिसाइड किया कि आज पूरा सिलेबस अच्छे तरीके से हमने कंप्लीट कर लिया, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि आपने जो कुछ भी पढ़ा दिया है पूरे साल भर के दौरान वो बच्चों को अच्छे तरीके से समझ में आया या नहीं आया। तो उसके लिए आप मूल्यांकन करते हैं, एग्जाम लेते हैं, उसके बाद मूल्यांकन करते हैं। तो आपका उद्देश्य किस सीमा तक प्राप्त हुआ ये मूल्यांकन से आपको पता चल पाएगा। कक्षा में दिए ये अधिगम अनुभव कहाँ तक प्रभाव उत्पादक रहे ये भी आपको पता चल पाएगा, जो आपकी शिक्षण विधियाँ हैं, जैसे कि मैंने ऊपर वाले definition में आपको बताया। और यहाँ पर कहाँ तक शिक्षा के उद्देश्य पूर्ण हो पाए इससे भी जो है इसे भी आप पता कर सकते हैं मूल्यांकन के द्वारा। तो ये दोनों परिभाषा आपको याद रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऊपर भी शिक्षा आयोग के द्वारा और इसके साथ साथ राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के अनुसार। तो I hope कि ये परिभाषाएं आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गई होंगी। नहीं समझ में आए तो भी आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, वहाँ पर भी मैं क्लियर करने का प्रयास करूँगा। आइए अगली स्लाइड को देखते हैं। अब इस स्लाइड में हम जो है मूल्यांकन की विशेषताओं के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। मूल्यांकन की विशेषताएं, जिसको इंग्लिश में कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ evaluation भी कहा जाता है। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट विशेषताएं हैं, एक एक करके उनको देखेंगे। उन सभी में मैंने दो दो तीन तीन लाइन लिख रखा है, उसको एक्सप्लेन करके जो है आपको समझाता हुआ चलूँगा। सबसे पहले आता है मूल्यांकन की विशेषताओं में विश्वसनीयता। देखिए, इसमें मैंने आपको बताया है कि शिक्षक किसी विद्यार्थी की उत्तर पुस्तिका की जांच करता है और जांच के बाद अंक देता है। तो यदि उसी उत्तर पुस्तिका की पुनः कितनी ही बार जांच क्यों न की जाए, पहले आए अंकों में और दोबारा दिए गए अंकों में अधिक अंतर नहीं होना चाहिए, नहीं तो विश्व जो विश्वसनीयता होती है मूल्यांकन की वो आपकी खराब हो सकती है। तो यहाँ पर अगर आप कोई कॉपी चेक कर रहे हैं, टीचर हैं, आप एग्जाम में किसी सब्जेक्ट की कॉपी चेक कर रहे हैं और आपने अंक दे दिया है और उसके बाद दोबारा फिर से कोई और टीचर चेक करे या आप खुद से चेक करें, तो आपके दिए हुए अंकों में कोई भी परिवर्तन नहीं आना चाहिए, नहीं तो विश्वसनीयता जो होती है मूल्यांकन की वो प्रभावित हो सकती है। तो ये खास बात है, ये आपको याद रखना है। इसके साथ ही साथ सेकेंड नंबर पर यहाँ पर है आपकी वैधता, वैलिडिटी इसको बोलते हैं इंग्लिश में। तो इसमें मैंने बताया कि मूल्यांकन पत्र निर्धारित किए गए पाठ्यक्रमों के आधार पर ही बनाया जाना चाहिए और परीक्षा जिस विषय की हो उसे संबंधित ही प्रश्न पूछे जाने चाहिए। यानी कि वैधता या वैलिडिटी का मतलब यहाँ पर यह स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है कि मूल्यांकन कर रहे हैं आप तो पूरे साल भर के दौरान जो कुछ भी आपने पढ़ाया है पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग या पाठ्यक्रम के अनुसार, वहीं से आपको प्रश्न जो है बनाने चाहिए।
परीक्षा के दौरान, और इससे बाहर आपको प्रश्न नहीं रखे, रखने चाहिए। जैसे कि आपको कभी-कभी सुनने को मिलता है कि जो सिलेबस है आउट ऑफ सिलेबस कभी क्वेश्चन जो है एग्जामिनर डाल देता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। तो I hope कि ये भी आपको क्लियर हो गया। विश्वसनीयता, वैधता, विश्वसनीयता काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है मूल्यांकन में। आप सभी को पता है कि आजकल के एग्जाम में जो भी है, जॉब के भी एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी दो चार क्वेश्चन को लेकर हमेशा विवाद होता रहता है, क्वेश्चन के आंसर गलत हैं इस तरीके से, और काफ़ी कुछ रीड डायर बच्चे कोर्ट में भी जाते हैं और आंसर की पे चैलेंज भी करते हैं, तो इस तरीके से उनके काफ़ी पैसे खर्च होते हैं। लेकिन जो पैनल ये सारा कुछ सिस्टम संभालता है, पेपर बनाता है, उनको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। इससे विद्यार्थी ही परेशान होते हैं। आपने तो सब कुछ बना दिया लेकिन विद्यार्थी काफ़ी कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो I hope कि इतना सारा कुछ आपको क्लियर हो गया होगा, विश्वसनीयता और वैधता। आइए आगे इसमें और भी इंपॉर्टेंट जो विशेषताएं हैं उनको भी जानने का प्रयास करते हैं। अगली जो विशेषता यहाँ पर है वो है आपका विभेदीकरण, जिसको इंग्लिश में डिफ्रेंसिएशन भी कहा जाता है। तो इसमें मैंने बताया कि मूल्यांकन पत्र का निर्माण करते समय यह ध्यान रखा जाए कि पेपर तीनों स्तरों में, यानी कि प्रतिभाशाली, औसत और मंदबुद्धि कह लीजिए, या जो उसके बाद से थर्ड ऑर्डर आता है, ठीक है, मंदबुद्धि के विद्यार्थियों के अनुकूल हो। साथ ही विद्यार्थियों को मूल्यांकन प्रक्रिया के बारे में भी जाननी, जानकारी होनी चाहिए और यानी कि मूल्यांकन में न्याय संगतता की विशेषता भी होनी चाहिए। तो बेसिकली यहाँ पर आपको समझने की आवश्यकता ये है कि जो मूल्यांकन होता है या मूल्यांकन पत्र या रिजल्ट के लिए जो बनाया जाता है उसको यहाँ पर जो है ध्यान रखना चाहिए कि ये तीन स्तरों में है, प्रतिभाशाली, औसत, मंदबुद्धि। जैसे कि आप सभी देखते हैं कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड इस तरीके से ऑर्डर में भी बनाया जाता है कि <clears throat> ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो विद्यार्थियों के अनुकूल होनी चाहिए ये जो मूल्यांकन पत्र होते हैं, ताकि बच्चे स्पष्ट रूप से समझ में आ जाए उनको कि किस सब्जेक्ट में क्या नंबर हमारा रहा है। इसके साथ ही साथ विद्यार्थियों को मूल्यांकन प्रक्रिया के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, यानी मूल्यांकन किस प्रकार से हुआ ये भी उनको पता होना चाहिए। यानी कि मूल्यांकन में न्याय संगतता की विशेषता भी होनी चाहिए, यानी पूरी तरीके से न्याय संगत तरीके से मूल्यांकन किया गया है और मूल्यांकन पत्र जो है यहाँ पर बनाया गया है, ये ध्यान रखना चाहिए मूल्यांकन के दौरान। तो I hope कि विभेदीकरण या डिफ्रेंसिएशन आपको अच्छे तरीके से क्लियर हुआ होगा। इसके बाद से मैंने बताया समग्रता यानी टोटलिटी के बारे में। तो इसमें बताया गया कि प्रश्न पत्र के लिए जो भी पाठ्यक्रम निर्धारित किया गया है उसके संपूर्ण भागों से प्रश्न को सम्मिलित किया जाना चाहिए, तभी विद्यार्थियों की मानसिक एवं बौद्धिक योग्यता का पता लगाया जा सकता है। यानी कि जब भी क्वेश्चन पेपर बनाया जाए तो इस बात का ध्यान वहां पर रखना चाहिए कि पूरे पाठ्यक्रम से जो है क्वेश्चन कुछ न कुछ क्वेश्चन लिए जाने चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी एक ही जो है चैप्टर से या एक ही टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन भर दें। तो इस तरीके से आपको पता नहीं चल पाएगा, जो विद्यार्थी हैं उनकी मानसिक और बौद्धिक योग्यता का आप पता नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि पर्टिकुलर आपने किसी एक चैप्टर का ही क्वेश्चन उनको दे दिया है। क्योंकि सिलेबस में बहुत सारा चैप्टर होता है तो उन सारे चैप्टर से एक एक दो दो क्वेश्चन आपको उठाने चाहिए। तो I hope कि समग्रता और टोटलिटी के बारे में भी आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। इसके ऊपर हमने जो एक पॉइंट आपको बताया था, मैंने वैधता के बारे में बताया था, वैलिडिटी के बारे में, जिसमें मैंने यही आपको बताया था कि एग्जाम के अंदर जो है जो कुछ भी सिलेबस है या जो आपका सब्जेक्ट है उससे ही रिलेटेड जो क्वेश्चन है आपको पूछना चाहिए एग्जाम में। ऐसा नहीं कि सब्जेक्ट सोशियोलॉजी का है या साइंस का है तो आप मैथ का क्वेश्चन पूछ रहे हैं इस तरीके से। तो जिस सब्जेक्ट का एग्जाम है उससे ही क्वेश्चन पूछना चाहिए और समग्रता में यहाँ पर आपको सभी पाठ्यक्रम से कुछ न कुछ क्वेश्चन लेना चाहिए, तभी आप विद्यार्थियों की मानसिक एवं बौद्धिक योग्यता का पता लगा पाएंगे। तो I hope कि ये दोनों आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आइए आगे देखते हैं इसमें। इसमें अगली हमारी जो विशेषता है वो है आपका उद्देश्य निष्ठता। तो इसमें मैंने बताया कि प्रश्न पत्र तैयार करते समय निश्चित उद्देश्यों का ध्यान रखना चाहिए, जिससे कि विद्यार्थी और प्रश्न पत्र तैयार करने वाली टीम या संस्था दोनों ही अपने अपने उद्देश्यों को प्राप्त कर सकें। ऐसा नहीं कि क्वेश्चन बनाते समय क्वेश्चन बहुत ही आउटसाइड से एग्जामिनर जो है पूछ ले। तो यहाँ पर यही बताया गया कि उद्देश्य निष्ठता जो है यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। किस उद्देश्य से जो है आप यहाँ पर मूल्यांकन कर रहे हैं या जो पेपर है आप बना रहे हैं। ऐसा नहीं कि बच्चों से बहुत दूर या कुछ अपने आप को अलग तरीके से साबित करने के लिए पेपर बना रहे हैं। जिस उद्देश्य से पेपर होता है, एग्जाम होता है, मूल्यांकन किया जाता है, उसी उद्देश्य से जो है यहाँ पर आपको प्रश्न पत्र तैयार करनी चाहिए। तो यही बात यहाँ पर बताई गई कि विद्यार्थी और प्रश्न पत्र तैयार करने वाली टीम और संस्था दोनों में ही अपने अपने उद्देश्यों को प्राप्त कर सके, इस प्रकार से प्रश्न पत्र को तैयार करना चाहिए। तो I hope कि ये भी आपको क्लियर हो गया। इसके बाद से मैंने बताया वस्तुनिष्ठता यहाँ पर, तो इसमें मैंने बताया कि प्रश्न पत्र में बहुविकल्पी तथा वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को शामिल किया जाना चाहिए और उत्तर पुस्तिका की जांच करते समय शिक्षक के व्यक्तिगत संवेग और पूर्वाग्रह का प्रभाव विद्यार्थियों की उत्तर पुस्तिका पर नहीं पड़ना चाहिए। तो यहाँ पर बात यही बताई जा रही है कि प्रश्न पत्र में जो है बहुविकल्पी जो प्रश्न है उनको भी शामिल करना चाहिए। इसके साथ ही साथ जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं, जो डिस्क्रिप्टिव होते हैं, जिनको लिखना होता है, और जो बहुविकल्पी होते हैं जिनमें ऑप्शन दिए जाते हैं, तो इन दोनों प्रकार के प्रश्नों को जो है प्रश्न पत्र में शामिल किया जाना चाहिए। और इसके साथ ही साथ इसमें बताया गया है कि उत्तर पुस्तिका की जांच करते समय जो है व्यक्तिगत संवेग और पूर्वाग्रह प्रभाव जो है विद्यार्थियों की उत्तर पुस्तिका पर नहीं पड़नी चाहिए। यानी कि आप सभी को पता है कि कोई शिक्षक ऐसा है जिसका विद्यार्थी, बहुत सारे विद्यार्थी कुछ प्रिय होंगे, तो वो जो है उस प्रियता के चक्कर में उन विद्यार्थियों को ज़्यादा नंबर दे देगा। होता है ऐसा, बहुत बार ऐसा होता है। अगर स्कूल में एग्जाम होते हैं तो वहाँ पर अगर जब कॉपी चेक करते हैं एग्जामिनर या जो टीचर्स होते हैं तो वो ऐसा कर देते हैं, ठीक है। तो जो इस ये सारा कुछ नहीं होना चाहिए कि उस बच्चे का बिहेव खराब है लेकिन उसने आंसर अच्छा दिया है, क्वेश्चन सही, तो उसके नंबर आप काट दें। तो ये सारा जो है इन सब से बचना चाहिए एक शिक्षक को। तो व्यक्तिगत जो संवेग वह पूर्वाग्रह का प्रभाव जो है विद्यार्थियों के उत्तर पुस्तिका पर नहीं पड़ना चाहिए, ये आपको याद रखना है। तो I hope कि ये भी आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। मैं अपने तरफ से बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ और नहीं समझ में आया तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और हर यहाँ पर जो विशेषता है उससे उसके सामने मैंने पिक्चर भी लगा रखी है, ताकि यहाँ पर पिक्चर और जो टेक्स्ट है और जो मैं वॉइस यहाँ पर आपको सुनाई दे रही है, तीनों के कॉम्बिनेशन से इन्फॉर्मेशन आपके माइंड में अच्छे तरीके से सेव रहे। तो I hope कि सब कुछ आपको क्लियर हो गया। आइए अगली स्लाइड को देखते हैं।
देखिए यहाँ पर इस स्लाइड में हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि सतत तथा व्यापक मूल्यांकन क्या है, जिसको इंग्लिश में यहाँ पर continue and the comprehensive evaluation भी कहा जाता है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आपको बताया कि भारत के स्कूल में मूल्यांकन के लिए लागू की गई एक नीति है जिसे 2001 में आरंभ किया गया था। तो ये आपको याद रखना है कि सतत तथा व्यापक मूल्यांकन जो है भारत के स्कूलों में मूल्यांकन के लिए लागू की गई एक नीति है और इसका आरंभ कब हुआ, 2001 में हुआ, ये आपको याद रखना है। और इसकी आवश्यकता शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में आवश्यक हो गया था, जिसके वजह से यहाँ पर 2001 में इस नीति को जो है लाया गया था, ये आपको याद रखना है। इसके बाद से मैंने यहाँ पर बताया कि यह मूल्यांकन प्रक्रिया राज्य सरकारों के परीक्षा बोर्ड तथा केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा शुरू की गई थी। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि यह जो है मूल्यांकन प्रक्रिया किन के द्वारा शुरू की गई थी, तो राज्य सरकारों की परीक्षा बोर्ड के द्वारा और इसके साथ साथ केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा जो है इस नीति को शुरू किया गया था। और यहाँ पर सतत तथा व्यापक मूल्यांकन का जो अर्थ होता है वो है छात्रों के विद्यालय आधारित मूल्यांकन की प्रणाली जिसमें छात्र के विकास के सभी पक्ष शामिल हो। यानी कि सतत का मतलब कंटिन्यू आपका होता है, व्यापक का मतलब फैला हुआ, यानी कि यहाँ पर सभी पहलुओं का मूल्यांकन हो सके छात्र के, ये जो है आपका सतत और व्यापक मूल्यांकन से पता चलता है। ठीक है, तो यहाँ पर यही बताया गया कि सतत तथा व्यापक मूल्यांकन का अर्थ है छात्रों के विद्यालय आधारित मूल्यांकन प्रणाली जिसमें छात्र के विकास के सभी पक्षों को शामिल किया जाए। मूल्यांकन के दौरान जो है विकास के सभी पक्ष को शामिल करना है, तभी आपका सतत और व्यापक मूल्यांकन हो पाएगा। तो I hope कि सतत तथा व्यापक मूल्यांकन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर दो तीन पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है जिसे आपको याद रखना है। सतत तथा व्यापक मूल्यांकन क्या है ये आपको याद रखना है, और इसके साथ ही साथ जो है इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो भारत के स्कूलों में मूल्यांकन के लिए जो है लागू की गई ये एक नीति है, 2001 में इसका आरंभ हुआ था और इसकी शुरुआत जो है राज्य सरकारों की परीक्षा बोर्ड तथा केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा जो है इसको शुरू किया गया था, ये भी आपको याद रखना है। और अर्थ के रूप में मैंने आपको यही बता दिया कि विद्यालय आधारित मूल्यांकन प्रणाली जिसमें छात्र के विकास के सभी पक्ष को जो है शामिल किया जाता है, वही आपका सतत तथा व्यापक मूल्यांकन होता है। I hope कि ये सारा कुछ आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। नहीं समझ में आया तो भी कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हैं। आइए अगले स्लाइड को देखते हैं। अब यहाँ पर जो आपका लास्ट पॉइंट है, मूल्यांकन के कुछ मुख्य लाभ हैं। जैसे कि स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था कि आज की इस वीडियो में हम लोग मूल्यांकन या evaluation के अंतर्गत उसके अर्थ, विशेषता और इसके साथ ही साथ उसके जो लाभ हैं उसको जानने का प्रयास करेंगे। इसके बीच में मैंने आपको परिभाषाओं के बारे में भी बताया और इसके साथ ही साथ सतत और व्यापक मूल्यांकन क्या होता है उसके बारे में भी बताया। दो और इम्पोर्टेंट चीज़ जो है इसमें मैंने ऐड की थी इस टॉपिक में, तो I hope कि वो भी आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो अब हम जान लेते हैं इसके जो मुख्य लाभ हैं मूल्यांकन के। तो सबसे पहले मैंने बताया कि मूल्यांकन से छात्रों की शक्तियों और कमजोरियों का आकलन किया जा सकता है, यानी कि जो विद्यार्थी हैं उनके स्ट्रॉन्ग पॉइंट और वीक पॉइंट को जो है मूल्यांकन के द्वारा जाना जा सकता है। जैसे कि आपने सभी सब्जेक्ट का टेस्ट लिया तो हो सकता है बच्चा किसी सब्जेक्ट में अच्छा परफॉर्म ना करे, किसी सब्जेक्ट में अच्छा परफॉर्म करे। तो इससे आपने ये पता लगा लिया कि बच्चे को कौन से सब्जेक्ट में जो है ज़्यादा रुचि है, तो उस तरीके से उससे रिलेटेड जो है क्षेत्र क्या हो सकते हैं उसके लिए जिसमें वो अपना बेहतर कैरियर जो है बना सकता है, उसके लिए जो है वहाँ पर आप उस तरीके से उसको गाइड कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। और इसके साथ ही साथ अगर एकेडमिक में है तो उन सब्जेक्ट को जो सब्जेक्ट जो है उसका वीक है उसमें कैसे वो बेहतर कर सकता है उस पर आप काम कर सकते हैं। फिर इसमें नेक्स्ट जो पॉइंट है कि मूल्यांकन से छात्रों को और प्रयास करने की प्रेरणा मिलती है, यानी कि जब आप मूल्यांकन करते हैं तो जो भी सब्जेक्ट में कम नंबर आते हैं या कम परफॉर्मेंस हो पाता है तो इस तरीके से छात्र जो है नेक्स्ट टाइम उस एग्जाम के लिए बेहतर प्रयास करता है या बेहतर परफॉर्मेंस करने के लिए तैयारी करता है, तो ये प्रेरणा मिलती है मूल्यांकन से। इसके बाद से जो नेक्स्ट पॉइंट आपका है कि यह छात्र हित में सुगम योजना बनाने में सहायक होता है, यानी मूल्यांकन के दौरान अगर कोई छात्र परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं या बहुत सारे छात्र बेहतर नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पर छात्रों के प्रति जो है या छात्रों के लिए जो योजना बनाने में मूल्यांकन आपका क्या करता है वो सहायक होता है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद से जो है मैंने इसमें बताया कि इस विधि के द्वारा जो है पाठ्यक्रम का पुनः निरीक्षण कह लीजिए किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है इसे आप समझ लीजिए। जैसे कि आपने एग्जाम लिया और बहुत सारे बच्चे जो है वहाँ पर फेल हो जाते हैं या बहुत कम ला मतलब ज़्यादा बच्चे जो है कम नंबर लाते हैं फेल हो जाते हैं, तो इसका मतलब जो भी आपका पाठ्यक्रम है क्या वो सही है उनके उद्देश्य के लिए, या जो मेथड्स आप पढ़ा रहे हैं जिस मेथड से तो वो भी आपका सही, तो ये सारा कुछ आपका मूल्यांकन से पता चल जाएगा। तो इस विधि के द्वारा जो है या मूल्यांकन के द्वारा पाठ्यक्रम का पुनरीक्षण किया जा सकता है। इसके साथ ही साथ परीक्षाओं के नतीजों से अंतर संस्थागत तुलना में सहायता मिलती है, यानी कि आप अलग-अलग स्कूल्स में आपने एडमिशन लिए अलग-अलग बच्चों ने, और वहाँ पर किसी स्कूल में ज़्यादा बच्चे जो है बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, किसी स्कूल में जो है कम परफॉर्म कर रहे हैं। इससे यह आप पता चल जाएगा कि वहाँ का जो एजुकेशन सिस्टम है या एजुकेशन जो पूरा पूरा इकोसिस्टम है किस प्रकार से चल रहा है, शिक्षक कैसे हैं, तो वो परफॉर्मेंस से आपका पता चल जाएगा, जिससे जो है आप संस्थाओं को चुनाव करने में आपको काफ़ी हेल्प मिल सकती है। यानी परीक्षाओं के नतीजों के अंतर जो है संस्थागत तुलना में सहायता मिलती है, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। I hope कि ये भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया। इसके बाद से मैंने बताया कि इससे माता-पिता को भी बच्चे की शिक्षा में प्रगति का भी नियमित रूप से पता चलता है, यानी कि जब भी एग्जाम होता है तो इसीलिए बच्चों पे ज़्यादा प्रेशर हो जाता है कि एग्जाम में किसी भी हाल में पास होना है और बेहतर नंबर लाना है, तो घर पे हमारी क्या होगी वो तो विद्यार्थियों को पता ही होगा। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इससे माता-पिता को भी जो है बच्चों की शिक्षा में प्रगति का नियमित जो है पता चल पाता है। तो ये कुछ मूल्यांकन के इंपॉर्टेंट लाभ हैं और I hope कि ये आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। और कुछ भी नहीं समझ में आए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं अपने तरफ से पूरा अच्छे तरीके से प्रयास कर रहा हूँ कि इस टॉपिक को अच्छे तरीके से आपको क्लियर करूँ। तो I hope कि इस वीडियो में जो कुछ भी मैंने आपको बताया वो आपको अच्छे तरीके से क्लियर हुआ होगा। तो इस वीडियो में हमने मूल्यांकन के अर्थ को जानने का प्रयास किया। इसके बाद से परिभाषाओं के बारे में मैंने बताया, कोठारी आयोग या शिक्षा आयोग के द्वारा मैंने बताया क्या परिभाषा दी गई है। उसके बाद से मूल्यांकन के विशेषता को हमने जानने का प्रयास किया और विशेषताओं के बाद मैंने सतत और व्यापक मूल्यांकन के बारे में आपको बताया और लास्ट की स्लाइड में मैंने आपको मूल्यांकन के कुछ जो महत्वपूर्ण लाभ हैं वो जो है बताने का प्रयास किया। I hope कि ये सारा कुछ आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। और इसके बाद से जो नेक्स्ट वीडियो आपको मिलेगी, मूल्यांकन के जो टाइप्स हैं, अलग-अलग evaluation के जो टाइप है, उनको जो है मैं आपको अच्छे तरीके से कवर करा दूंगा। तो उसमें अलग-अलग टाइप्स के कई सारे मूल्यांकन हैं, उसके बारे में आपको जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन्हीं को मैं बताने का प्रयास करूँगा। उनके बारे में बहुत कुछ टेक्स्ट या पूरा कह लीजिए लेक्चर या कह लीजिए पूरा एकदम पूरा एकदम कह लीजिए बुक में बहुत कुछ मिलेगा आपको, लेकिन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है वही आपको पढ़ना चाहिए। नहीं तो पूरा बुक आपको पढ़ने में कैसे, बुक देखते ही जो विद्यार्थियों को डर लगने लगता है कि इतनी मोटी बुक है कैसे इसे पढ़ा जाए, लेकिन उसमें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बस कुछ ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं और आपको उसी प्रकार से पढ़ना चाहिए। तो आप बुक को जो है पढ़ भी लेंगे और बुक को एक से दो बार रिवाइज भी कर सकते हैं और उससे नोट्स भी आप बना सकते हैं। तो ये एक तरीका होता है बुक पढ़ने का, ऐसा नहीं कि बुक को एक एक चीज़ पूरा डिटेल में आप पढ़ते चले जाएँ। I hope कि ये भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आया कि बुक को कैसे रीड आउट कर सकते हैं। और आप चाहते हैं कि जिस बुक से मैं, जैसे कि मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि मैं जिस बुक से आपको यहाँ पर कंटेंट तैयार करके पढ़ाता हूँ, तो मैं दो चार बुक का इस्तेमाल यहाँ पर करता हूँ। एक तो आपका है के वी एस मदान की बुक, तो इसमें इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज दोनों लैंग्वेज में ये बुक आपको मिल जाएगी। आप अपने लोकल जो है बुक शॉप्स है वहाँ पर भी पता कर सकते हैं, वहाँ पर भी ईजिली अवेलेबल हो सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आपको आपके आसपास के बुक शॉप पर नहीं मिल रहा है तो आप जो है ऑनलाइन इसे परचेज कर सकते हैं। और मैं चाहूँगा तो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है इन बुक्स के लिंक मैं आपको दे दूंगा, वहां से भी जाकर जो है आप परचेज कर सकते हैं। तो बुक का पहले मैंने नाम बताया था के वी एस मदान, दूसरी बुक है अरिहंत की बुक है, फिर उसके बाद से मेरे पास दृष्टि पब्लिकेशन की भी बुक है, यूनिवर्सल पब्लिकेशन की। तो इस प्रकार से चार पांच बुक मेरे पास है और सब में मैं सबको चेक करता हूँ, सब में सारे टॉपिक में कितने, किसी में कम मतलब शब्दों में सारा कुछ एक्सप्लेन किया गया है, किसी में बहुत सारे शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, कुछ में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ज़्यादा दिए गए हैं। तो उन सारे तथ्यों को मैं अलग-अलग बुक से जो है लेकर जो है यहाँ पर कंटेंट तैयार करके आपको पढ़ाने का प्रयास करता हूँ। तो आपके लिए जो भी बेस्ट बुक हो आप जो है उसे परचेज कर सकते हैं। वैसे मेरे हिसाब से अगर हिंदी मीडियम के हैं तो उसके लिए के वी एस मदान भी बेस्ट है और इंग्लिश मीडियम के लिए भी जो है ये बुक काफ़ी बढ़िया है। तो I hope कि ये भी इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और वीडियो का सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। और आज की वीडियो में बस इतना ही। और एक बात यहाँ पर याद रखिएगा कि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके यहाँ पर अप्रिशिएट करना ना भूलें। इसे मैं कहना भूल गया था, तो लाइक करके आप जो है हमें अप्रिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि कंटेंट बनाने में काफ़ी समय लगता है। तो बस आप एक लाइक यहाँ पर कर सकते हैं, मोटिवेट हम रहेंगे तो इसी प्रकार से कंटेंट आपको मिलता रहेगा। इसके साथ साथ लगता है कि ये वीडियो इंपॉर्टेंट है तो आप वीडियो को मैक्सिमम दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल के साथ जो है आप जुड़ सकते हैं सब्सक्राइब का बटन दबा के।
और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन आपका होता है, ये घंटी का, उसे आप प्रेस कर लीजिए, तभी आपको इस चैनल पर जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड की जाएगी उसकी नोटिफिकेशन हमेशा मिल पाएगी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।